दोस्तों नमस्कार, आज हम आपके लिए लेके आए हैं जाने गुलाब जल की ताकत। gulab jal ka uplog कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं। दोस्तों गुलाब जल का नियमित प्रयोग त्वचा को नर्म और स्वच्छ बनाता है। आइए जानते हैं कि गुलाब जल का प्रयोग किस किस में करके इसका लाभ उठाया जा सकता है। दोस्तों गुलाब जल को अगर आप नींबू के रस में मिक्स करके उसका प्रयोग त्वचा पर करते हैं तो पिंपल्स इससे दूर हो जाते हैं। पहले दोस्तों चेहरे को साफ पानी से धो लें, फिर उस मिश्रण को चेहरे और गर्दन पर लगाएं। पंद्रह मिनट के बाद गुनगुने पानी से चेहरा और गर्दन दोनों को धो लें, लाभ ही लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों अगर आपकी त्वचा खुश्क है तो गुलाब जल को बादाम वाले फेस पैक में मिला लें और उस पेस्ट में थोड़ा सा शहद भी मिला लें। त्वचा की खुश्की में भी सुधार आएगा दोस्तों और चेहरे की टैनिंग भी दूर हो जाएगी दोस्तों, लाभ ही लाभ प्राप्त होगा। गुलाब जल का प्रयोग त्वचा की नियमित क्लींजिंग के लिए भी किया जा सकता है दोस्तों। कॉटन बाल जो आजकल मार्केट में आती है तो कॉटन बाल को गुलाब जल में भिगोकर त्वचा पर लगा लें और चेहरा साफ कर लें। यह प्राकृतिक टोनर का काम भी करता है दोस्तों और त्वचा पर जमी धूल मिट्टी को भी साफ कर देता है। इस क्रिया को रात्रि में और प्रातः भी आप कर सकते हैं। नहाने के पानी में भी गुलाब जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इससे त्वचा में ताजगी बनी रहती है और पूरा दिन आपका अच्छा जाता है। स्ट्रेस तनाव आजकल बहुत ज़्यादा है लोगों को, तो इसके लिए भी गुलाब जल बहुत ही अच्छा होता है। गुलाब जल एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल होने के कारण त्वचा पर प्रयोग किए गए मेकअप के असर को भी कम कर देता है। खासकर महिलाओं के लिए जो मेकअप करती हैं उनके लिए भी गुलाब जल अगर वो यूज करती हैं तो उनके मेकअप के द्वारा त्वचा जो ख़राब होती है उसकी संभावना कम हो जाती है। कॉटन वाल को गुलाब जल में भिगोकर आँखों पर रखने से आँखों का भारीपन और खुजली और लालिमा में आराम मिलता है, लाभ ही लाभ प्राप्त होता है। अगर आँखों के चारों तरफ डार्क सर्किल आ गए हैं तो दूध में गुलाब जल मिलाकर मिश्रण को आँखों के चारों ओर लगा लें दोस्तों। सोने से पहले इस मिश्रण को आँखों के चारों तरफ लगाएं, लाभ ही लाभ प्राप्त होता है। ये रहा gulab jal ka uplog. तो गुलाब जल की बहुत ताकत है दोस्तों। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।